नमस्कार जी संत्रामपाल जी माराज कीजेव क्या नाम है बेंजी आपका? मेरा नाम राजलदासी बेंजी आप कहां से हैं? मैं जिला राजगर और तेसिल ब्यावरा बेंजी संत्रामपाल जी माराज से नाम दिख्षा आपने कब ली? संत्रामपाल जी माराज से नामदिक्षा लेने से पहले आप क्या वक्ति साधनाई करती थी सर में भक्ति करती थी मैं संतो सिमा की बहुत वक्ति करती थी सर और मैं हनुमान जी के मंदिर में आर दिन की आर दिन जाती थी सर में मंदिर में मजजित में सब दूर जाती थी मैंने रोजा पी रहा क्या मैंने सब कुछ कर रहा है सर बैंजी आपने बताया कि आप हिंदु धर्म के रिती रिवाज उसे पूजा करती थी मंदिर में जाती थी और मुस्रिम दर्ग के साब से भी आब बक्ती साधना करती थी और रोजे भी रखती थी तो फिर आप संत्रामपाल जी महराज की सर में कैसे आई सर मेरी बेटी की बहुत ज़़ा तविद्खराव होगी ती तो मैंने परमात्मा से घर बेट के भूली आप मेरी बेटी को ठीक कर दो वह मैं आपका नाम उद्धिस ले लूगी मेरी बेटी के हाथ में इत्ती जोर जोर से मतलब ये नसा किचनी लगी सी मेरी बेटी की और उसके हाथ में जैसे मतलब खुन से हाथ भरा गया सा ये नसा रेती है नसा में इत्ती खुन से हाथ भरा गया सा पेर में और हाथ में मालिक की दया से कबिर साब की दया से मेरी लड़की ठीक हो गई संत्रामपाल जी महराज की दया से और फिर मेने 20-25 दन में जाके नाम उद्देश ले लिया मालिक से बेंजी हमने सुनाई कि जो भी सरदालू संत्रामपाल जी महराज से नाम दिख्षा लेते हैं उनको बहुत सारे लाब प्राप्त होते हैं तो क्या संत्रामपाल जी महराज से नाम दिख्षा लेने के बाद आपको भी कुछ लाब प्राप्त हुए मीर को परमात्मा सांत रामपाल महराज मेरे को रोडेली चमत का दिखते हैं, रोडेली लाब होते हैं मेरे को, इसकी कोई दिन नी जाता है को आज मेरे को लाब नी वा और हमारी जो आर्तित ति ηसी भी ठीक हो गई बीस साल से मेरे को बूत पलीत की बाद थी तो वो एक का सरीर में निकल के दूसरा की सरीर में गुश जाता है दूसरा का सरीर में गुश के दूसरा का सरीर में गुश जाता है और पूरा घरबर को हमारे यही होता जाता रहता है कि बेटी बिमार हो जाती में बिमार हो जाती यहां भी मतलब जाते हैं लोग और मैने संतों सीमा का बहुत बरत करया जा जाते हैं सब दूर गई में जा जा पी मेर से बन पड़ी जहीं गई लेकिन कई से ठीक नहीं और मैं इतनी पागल थी कि मैं बच्चों को सब को लेके चल दी चलती हैं इधर उदर और मतलब एसी कंड संत्रामपाल जी महराज की संद में जाने से मेरी मेरी पूरी घर की कंडिसन सब कुछ मालिक ने सब कुछ ठीक करया संत्रामपाल जी महराज ने भूत पलित की समिश्या पी ठीक होई और मेरे घर की टेंसन पी सब दूर होई वही पूरण परमात्मा है वही कबीर सहाब है व जादा कर्जा कर लिया सा मेरे बेटे ने संत्रामपाल जी महराज की दाया से पूरा पढ़ गया सब कुछ ठीक हो गया और मेरे बेटे की लोग भाग बोलते थे कि इसके बैच्चे तो कौहां रहे गए कौहां रहे लोग तो एसे ही रहे गए और संत्रामपाल जी महराज की द और मालिक से नाम कर अधिया, उसके बाद पूरा करजा पढ़ गया, उसकी साधी होगी, और घर की स्तितिर ठीक होगी, मेरे लड़की जो पढ़ाई करने चाहती थी, मेरे लड़की जो पढ़ाई करती थी, मालिक ने फिरी में सब कुछ करवाया, जो सब्जेट लेने चाहती थी वही मालिक संत रामपाल जी महाराज की दया से विए मैं मिलीया द्वर पैसे से उसके एडविशन हो उसका ‎्थ बिशन उसका अजय है व्हां एडविशन इसका सब्जेट दख़ेट भाय का था और उसका नरसिंग का करने के शपना था संत्राम पाल्जी महाराज की दएया से सब कुछ दीरे दीरे शपना उसका सैय हो रहा है और जो मैं देखती हूँ वह हता है अगर बुरी बातों होती है तो मैं मालिक से पढी itself कर्ति हूँ कि मालिक यह बुरा है ना अमर करम जो है मतलब ये पता नहीं कहा कहा के कत्रा जनम का करम है ये परमात्मा दूर करो पिरात न करती हूँ परमात्मा पूरन परमात्मा आप ही है संत्रामपाल जी महराज आमारे संकट को अटाओ तो परमात्मा अटा देते है बैंजी संत्रामपाल जी महराज से नाम वो दुखी हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगी? बेन जी, संत्रामपाल जी महाराज से नाम उपदेश कैसे ले सकते हैं? धन्यवाद बेन जी संत्राम पाल जी माराज कीजे हो